जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आज पहला दिन है। बता दें कि पहला सत्र वन अर्थ पर था। इस पर सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर डेढ़ बजे तक चर्चा हुई। बता दें कि दोपहर तीन बजे से चार बजकर पैंतालीस मिनट तक वन फैमिली पर दूसरा सत्र हुआ। इसके बाद तमाम मेहमान होटलों में लौटे और फिर सभी राष्ट्रीय अध्यक्ष डिनर के लिए शाम सात बजे जुटे। बता दें कि आठ बजे से सवा नौ बजे तक यहाँ भी राष्ट्रीय अध्यक्षों में बातचीत होगी। इससे पहले शुक्रवार को America के राष्ट्रपति से pm modi की द्विपक्षीय वार्ता हुई। वहीं आपको बता दें कि एआई और रक्षा के साथ कई मुद्दों पर सहमति बनी। साझा बयान भी जारी किया गया, जिसमें बाइडन ने भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की सराहना की। आपको बता दें कि जी ट्वेंटी सम्मेलन के लिए दिल्ली आए संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने कहा कि रूस और यूक्रेन की लड़ाई खत्म होने को लेकर फिलहाल कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। वहीं दोनों देश लड़ाई बढ़ाने पर आमदा हैं और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए ब्रिटेन के पीएम ऋषि सुनक भी भारत में है। इस दौरान उन्होंने कहा कि pm modi और दोनों एक व्यापक व्यापार समझौते को संपन्न होते हुए देखना चाहते हैं। वहीं व्यापार सौदों में हमेशा समय लगता है। हालांकि हमने काफ़ी प्रगति की, लेकिन अभी भी कड़ी मेहनत बाकी है। अब बात करते हैं कि जी ट्वेंटी बैठक में कई ऐतिहासिक ऐलान होने की उम्मीद है। इसी क्रम में समाचार एजेंसी के सूत्रों के हवाले से ये जानकारी मिली है कि भारत मध्य पूर्व यूरोप कनेक्टिविटी कॉरिडोर को जल्द ही लॉन्च किया जाएगा। ये Bharat, US, Saudi Arab, EU, France, Italy, Germany और America को शामिल करते हुए कनेक्टिविटी बुनियादी ढांचे पर सहयोग पर एक ऐतिहासिक और अपनी तरह की पहली पहल होगी, जिस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi, अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden और सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman द्वारा हाथ मिलाया गया। बता दें कि America के राष्ट्रपति Joe Biden ने कहा कि संयुक्त राज्य America अंगोला से हिंद महासागर की ओर एक नई रेल लाइन में निवेश करेगा। बाइडन ने कहा कि इससे नौकरियां पैदा होगी और खाद्य सुरक्षा बढ़ेगी। बता दें कि ये गेम चेंजिंग निवेश है। दुनिया इतिहास में एक मोड़ पर पैच दुनिया इतिहास में एक मोड़ पर खड़ी है। आइए मिलकर एक होकर काम करें। इसी क्रम में वहीं बिन सलमान ने कहा कि सऊदी अरब इस पहल के कार्यान्वयन के लिए तत्पर है। बता दें कि यूरोपीय संघ के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन ने कहा कि ये भारत, मध्य पूर्व और यूरोप के बीच सबसे सीधा संबंध होगा। इससे यात्रा 40% तेज होगी। अब बात करते हैं कि भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक कॉरिडोर पर क्या बोले pm modi. तो आपको बता दें कि भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक कॉरिडोर और वैश्विक बुनियाद ढांचे और निवेश के लिए साझेदारी कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने कहा कि मेरे मित्र राष्ट्रपति Joe Biden के साथ मुझे इस आयोजन की अध्यक्षता करते हुए बहुत खुशी हो रही है।
वहीं आज हम सबने एक महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक समझौता संपन्न होते हुए देखा। आने वाले समय में भारत पश्चिमी एशिया और यूरोप के बीच आर्थिक एकीकरण का प्रभारी माध्यम होगा। ये पूरे विश्व में कनेक्टिविटी और विकास को टिकाऊ दिशा प्रदान करेगा। बता दें कि जी ट्वेंटी में बोले अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden. बता दें कि भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक कॉरिडोर और वैश्विक बुनियादी ढांचे और निवेश के लिए साझेदारी कार्यक्रम को अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने गेम चेंजिंग निवेश बताया है। वहीं बात करें कि सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन ने क्या कहा, बता दें कि उन्होंने कहा कि इस बैठक में घोषित पहल और इकोनॉमिक कॉरिडोर प्रोजेक्ट के एकीकरण की उम्मीद करते हैं। वहीं उन्होंने कहा कि लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं कि जिन्होंने हमारे साथ काम किया, साथ ही इस महत्वपूर्ण इकोनॉमिक कॉरिडोर की स्थापना में मदद की।